नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है मेरे इस यूट्यूब चैनल पर। दोस्तों, जो दोस्त मेरे चैनल पर पहली बार आए हैं उनसे निवेदन है कि प्लीज़ वह मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और नोटिफिकेशन पाने के लिए बेल पर क्लिक करें, जिससे जो भी मैं अगला नया वीडियो डालूंगा उसका नोटिफिकेशन आप तक आसानी से पहुंच सके। और जो दोस्त मेरे चैनल पहले ही भी सब्सक्राइब कर चुके हैं उनका मैं सह सह दिल से स्वागत या शुक्रिया अदा करता हूं। तो चलते दोस्तों, आपके लिए इस वीडियो में आपके लिए लाया हूं Lcm और HCF। जी हाँ दोस्तों, लघुत्तम समावर्त और महत्तम समावर्तक। दोस्तों चल आगे बढ़ते हैं देर ना करते हुए। दोस्तों सबसे पहले मैंने लिया है लघुत्तम समावर्त यानी कि लीस्ट कॉमन मल्टीपल, यानी शॉर्ट फॉर्म रहेगा दोस्तों इसका Lcm। दोस्तों इसकी परिभाषा आपको बता दे रहा हूँ। इसकी परिभाषा है दो या दो से अधिक संख्याओं का लघुत्तम समावर्त वह न्यूनतम संख्या होती है जो उन दोनों संख्याओं से पूर्ण विभाजित हो जाती है। जी हाँ दोस्तों, कोई भी संख्या है आप यहाँ पर देख लें, जैसे दो और आठ या फिर चार पाँच या तीन छः भी संख्या जो भी हो वह है उसका Lcm रहेगा जो उन दोनों संख्या से पूर्ण विभाजित हो जाए। दोस्तों ऐसे ही आगे चलते हैं, अगला है दोस्तों HCF यानी कि महत्तम समावर्तक। दोस्तों इसका इंग्लिश में बोलते हैं हाईएस्ट कॉमन फैक्टर्स यानी कि LCF। दोस्तों यह भी इसका ही परिभाषा ऐसी होती है, दो या दो से अधिक संख्याओं का महत्तम समावर्तक वह अधिकतम संख्या होती है जो उन संख्याओं को पूर्णतः विभाजित कर दे। दोस्तों Lcm में उनसे पूर्ण विभाजित होती है और HCF में उनको पूर्ण विभाजित करे। तो दोस्तों चलते हैं दोनों LCF और HCF को एक साथ करके देखते हैं यहाँ पर। दोस्तों इसलिए मैं दोनों को एक साइड एक साइड करूँगा Lcm और दूसरी साइड में करके बताऊंगा आपको HCF। एक ही संख्या से मैं करके आपको बताऊंगा जिससे आपका पूरा का पूरा Concept क्लियर हो जाए। दोस्तों कोई भी संख्या आप यहाँ पे ले लें, जैसे कि आप मान के चलें दोस्तों कोई भी संख्या यहाँ पे ली आठ और बारह। दोस्तों इसका Lcm आपको निकालना है। दोस्तों कैसे आपको इसका Lcm निकालेंगे, Lcm क्या निकालना है कि कोई भी दो या दो से संख्या दो या दो संख्या से अधिक संख्या जो उन दोनों से विभाजित हो जाए वह Lcm कहलाती है। दोस्तों इन दोनों संख्या से विभाजित कौन संख्या होती है, इसको निकालने के लिए आप देखेंगे इसकी गुणज करेंगे दोस्तों आठ का आएगा दोस्तों आठ आठ दूना सोलह आएगा, फिर आठ त्रि दोस्तों चौबीस आएगा और आठ त्रि चौबीस, फिर दोस्तों आठ चौको आ जाएगा बत्तीस।
और आप ऐसे ही बारह का देखेंगे तो बारह दूनी आ जाएगा दोस्तों चौबीस, और यहाँ पर देखें बारह तीन छत्तीस। दोस्तों फिर यहाँ पर देखें यह कॉमन आ गया यहाँ पर चौबीस और चौबीस। दोस्तों यह आठ से भी पूर्ण विभाजित है और बारह से भी पूर्ण विभाजित है। दोस्तों आठ और बारह का Lcm आ जाएगा दोस्तों चौबीस। आप इसको आसानी से निकाल सकते हैं और बहुत ही आसान, बहुत ही इजी तरीके से आप इसको आसानी से निकाल सकते हैं। दोस्तों इसके बाद बात करते हैं यहाँ पर HCF की। दोस्तों ऐसे ही आठ और बारह का HCF आप आसानी से निकाल कैसे निकाल सकते हैं। इसमें क्या है कि इन दोनों संख्याओं को जो पूर्ण विभाजित करे वह इनका HCF होता है। दोस्तों जैसे कि कोई भी संख्या उसका स्वयं और संख्या विभाजित करती है और एक भी साथ में विभाजित करता है। जैसे कि आठ को विभाजित करने के लिए एक तो करता है, उसके बाद कौन करेगा दोस्तों, दो भी कर देगा, उसके बाद चार भी कर देगा, फिर दोस्तों और आठ भी कर देगा। ऐसी बारह को दोस्तों एक भी कर देगा विभाजित पूर्ण, और दो दो भी विभाजित कर देगा, तीन भी कर देगा दोस्तों, चार भी कर देगा, चार त्रि बारह आ जाएगा दोस्तों। उसके बाद आ जाएगा और फिर बारह भी विभाजित कर देगा। दोस्तों चार अपनों को चाहिए क्या जो इसमें कॉमन हो। दोस्तों इन दोनों चारों में कॉमन है दोस्तों चार। दोस्तों ये जो फोर्थ नंबर चार नंबर है आठ को भी पूर्ण विभाजित करता है और बारह को भी पूर्ण विभाजित करता है। दोस्तों इन आठ और बारह का HCF होगा चार। जी हाँ दोस्तों, दोस्तों आठ और बारह का Lcm आ जाएगा दोस्तों चौबीस और HCF आ जाएगा दोस्तों चार। आप इसको आसानी से निकाल सकते हैं, बहुत ही क्लियर Concept है यह। दोस्तों चलते हैं तीन संख्याओं को मैं पह बता दे रहा हूँ, आप इसको आसानी से निकाल सकते हैं। या तो आप इसको जिस विधि से निकालना चाहें मैं, लेकिन आपको यह विधि बहुत ही इजी और बहुत ही सरलदायक आपको लगेगी, यह कठिन विधि नहीं है। दोस्तों चलते हैं तीन संख्याओं को मैं करके बता दे रहा हूँ आपको कि तीन संख्याओं को आपको कैसा करना है। दोस्तों ऐसे ही यहाँ पर देखेंगे Lcm यहाँ पर आ जाएगा दोस्तों, करेंगे Lcm और यहाँ पर करेंगे HCF, HCF. सब देखेंगे दोस्तों इसी को संख्या को ले लें, आठ बारह और चौबीस, कोई भी संख्या ले लें आप उसको आसानी से सॉल्व कर सकते हैं। इसका आपको Lcm निकालना है कि यह किस संख्या में जाए, किस संख्या को यह पूर्ण विभाजित करेंगे यह तीनों। तो दोस्तों देखेंगे कि यह आठ से आ जाएगा, आठ दूनी सोलह, आठ त्रि चौबीस, और आठ चौको बत्तीस। दोस्तों उसके बाद बारह का देखेंगे, बारह दूनी चौबीस और बारह तीन छत्तीस। दोस्तों इसमें देखेंगे और चौबीस एकम चौबीस ही आएगा और चौबीस दूनी अड़तालीस आएगा। दोस्तों इससे ज़्यादा लंबा निकल जाएगा, इसका कॉमन क्या आएगा आप कॉमन देखेंगे दोस्तों, चौबीस में भी है, चौबीस इसमें भी है और चौबीस इसमें भी है। दोस्तों तीनों में चौबीस चौबीस नज़र आए, इनको कॉमन चौबीस आ रहा है। दोस्तों आप इसका बारह आठ और चौबीस का Lcm निकालेंगे, Lcm इनका चौबीस ही आएगा। आप इसको देखो, बहुत ही इजी तरीके से आप इसको कर सकते हैं। गुणज विधि कहलाती है, <coughs> गुणनखंड विधि द्वारा आप इसको आसानी से सॉल्व कर सकते हैं। दोस्तों इसी प्रकार से मैं इसी तीन संख्याओं का HCF में भी बता दे रहा हूँ। दोस्तों इस तीन संख्याओं का HCF यहाँ पर देखो, जैसे कि बारह आठ बारह और चौबीस, इन दोनों का HCF आपको निकालना है। तो दोस्तों आप कैसे निकालेंगे इनका देख, सबसे पहले देखते जाएं कि कौन सी संख्या विभाजित करती है। तो आप देखेंगे इसको कि आप एक भी करती है, दो करती है, तीन भी करती है, चार भी करती है और आठ भी करती है। उसके बाद बारह को देखेंगे दोस्तों, बारह को एक करता है, दो, दो सॉरी आठ को तीन नहीं करता, बारह को तीन करता है और चार भी करता है और आठ भी करता है। आप ऐसे चौबीस को देखेंगे, एक भी करता है, दो भी करता है, तीन भी करेगा, चार भी करेगा और दोस्तों छः भी करेगा और आठ भी करेगा। उसके बाद दोस्तों फिर देखें कॉमन संख्या दोस्तों यहाँ पर देखेंगे कि सो यहाँ बारह को दोस्तों यहाँ पर आठ नहीं बारह करेगा। दोस्तों देखेंगे यहाँ पर चार कॉमन तीनों में कॉमन आ रहा है। दोस्तों चार कॉमन तीनों में आ रहा है तो बारह आठ और चौबीस का HCF आएगा दोस्तों चार, जो कि यह चारों को पूर्ण विभाजित कर सकता है। दोस्तों आप इसको आसानी से ही कर सकते हैं कि यह जिस विधि से भी करना चाहें आप इस विधि से बहुत भी सरल और बहुत ही आसान से कर सकते हैं। आप एक बार इसका क्लियर कौन क्लियर कर लें कि आप कौन सा विधि आपको आसान लगती है, तो आप बहुत जल्दी इसको सॉल्व कर सकते हैं। दोस्तों आज के लिए बस इतना ही। मैं आपको HCF और Lcm का यह पूरा क्लियर Concept करवा दिया है। यदि यह आपको वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज़ कमेंट बॉक्स में आप ज़रूर बताएं और मेरा वीडियो प्लीज़ लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करना ना भूलें। तो चलिए दोस्तों मिलते हैं एक ऐसे ही वीडियो के साथ दोस्तों, तब तक के लिए दोस्तों बाय।